सिपाही की इकतालीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये, नाइक की पैंतालीस हज़ार दो सौ बावन रुपये, हवलदार की उनचास हज़ार एक सौ सत्रह रुपये, ऑनरेरी नायब सूबेदार की इक्यावन हज़ार तीन सौ सैंतीस रुपये, नायब सूबेदार की तिरपन हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये, सूबेदार की साठ हज़ार चार सौ अस्सी रुपये, सूबेदार मेजर की छियासठ हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये, ऑनरेरी लेफ्टिनेंट की इक्यासी हज़ार आठ सौ चालीस रुपये और ऑनरेरी कैप्टन की इक्यासी हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। दोस्तों, ये जो आपने आंकड़े देखे, ये आंकड़े आपके 8वें वेतन आयोग में होने जा रहे हैं। इस पूरी टेबल को समझने से पहले 8वें वेतन आयोग पर एक बड़ा अपडेट आया है। इसमें बताया जाएगा कि कब लागू होगा 8वां वेतन आयोग और कितनी बढ़ेगी सैलरी और उस सैलरी के अनुसार पेंशन। सातवें वेतन आयोग के तहत कर्मचारियों का डीए हाइक अगले महीने अक्टूबर में किए जाने की उम्मीद है। इस बार यदि सरकार ने 4% का डीए बढ़ाया तो 73 लाख कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़कर 54% हो जाएगा। दोस्तों, 20 सितंबर 2024 की ये खबर है। इस खबर के अनुसार कहा जा रहा है कि जुलाई 24 से जो आपका महंगाई भत्ता और महंगाई राहत है, डीए डीआर है, उसमें 4% की बढ़ोतरी होने जा रही है। लेकिन दोस्तों, जो ए आई सी पी I N के आंकड़े हैं उसके मुताबिक 53% डीए की बढ़ोतरी होगी और इस खबर के मुताबिक यदि सरकार 4% की बढ़ोतरी करती है तो एक बार फिर केंद्रीय कर्मचारियों और Pensioners को बड़ी सौगात होगी। अगर आप खुद या आपकी फैमिली में कोई केंद्र सरकार का कर्मचारी या Pensioners है तो ये आपके काम की खबर है। जी हाँ, केंद्रीय कर्मचारियों और Pensioners को 8वें वेतन आयोग के तहत सैलरी बढ़ोतरी का इंतजार है, साथ ही साथ पेंशन बढ़ोतरी का भी बेसब्री से इंतजार है। पिछले एक साल से भी ज़्यादा समय से केंद्र सरकार की कर्मचारी यूनियन 8वें वेतन आयोग को लागू करने की मांग कर रही है। कई मीडिया रिपोर्ट के आधार पर उम्मीद जताई जा रही है कि सरकार की तरफ से 8वां वेतन आयोग, आयोग लागू करने का ड्राफ्ट 1 जनवरी 2026 तक तैयार हो जाएगा। सरकार की तरफ से अभी तक इस बारे में किसी भी तरीके की कोई पुष्टि नहीं की है। सरकार की तरफ से 7वें वेतन आयोग को साल 2014 में गठित किया गया था और 1 जनवरी 2016 से लागू किया गया था। किसी भी आयोग की समय सीमा 10 साल की होती है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि सरकार 7वें वेतन आयोग की समय सीमा खत्म होने से पहले 8वें वेतन आयोग पर काम करेगी। दूसरी तरफ आने वाले समय में कई राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। इन चुनावों के मद्देनज़र सरकार के ऊपर दबाव है और सरकार जल्द ही 8वें वेतन आयोग का गठन करेगी।
यह सिफारिश आयोग की तरफ से की जाती है कि कर्मचारियों को कितना वेतन मिलेगा, कौन-कौन से भत्ते मिलने चाहिए और रिटायरमेंट के समय कितनी पेंशन मिलनी चाहिए। मौजूदा सातवां वेतन आयोग की समय सीमा खत्म होने पर ऐसा किया जाने की पूरी उम्मीद है। दोस्तों, किसी भी आयोग के गठन के बाद उसे अपनी सिफारिशें तैयार करने में आमतौर पर 12 से 18 महीने का समय लगता है। कर्मचारियों की सैलरी, अन्य वित्तीय लाभ के समायोजन की सिफारिश से पहले आयोग की तरफ से इकोनॉमी की स्थिति को ध्यान में रखा जाता है। सातवें वेतन आयोग के तहत सैलरी संशोधन के बारे में कर्मचारी यूनियन ने, यूनियनों ने 3.68 का Fitment Factor मांगा था, लेकिन उस समय सरकार ने Fitment Factor 2.57 पर समझौता किया। पेंशन और सैलरी को तय करने के लिए Fitment Factor जरूरी होता है। 2.57 Fitment Factor के आधार पर छठे वेतन आयोग के न्यूनतम वेतन की तुलना में सातवें वेतन आयोग में यह बढ़कर अठारह हज़ार रुपये मिनिमम जो सैलरी हो गई। इसी तरीके से न्यूनतम पेंशन 3,500 से बढ़कर 9,000 रुपये हो गई। अधिकतम वेतन दो लाख पचास हज़ार रुपये और अधिकतम पेंशन एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये हो गई। फाइनेंशियल एक्सप्रेस में प्रकाशित रिपोर्ट में उम्मीद जताई गई है कि आठवें वेतन आयोग के लिए Fitment Factor 1.92 माना जाएगा, यानी जहां सातवें वेतन आयोग में 2.57 Fitment Factor से सैलरी और पेंशन में इजाफा हुआ था, तो आठवें वेतन आयोग के लिए जो संभावित Fitment Factor है, क्योंकि डीएडीआर में बढ़ोतरी कम हुई है, तो उसके अनुसार 1.92 Fitment Factor लगने की पूरी उम्मीद है। अब जैसा कि डिफेंस Pensioners के लिए वन रैंक वन पेंशन का तीसरा रिवीजन यानी O R O P three एक जुलाई 24 से लागू हो चुका है। सितंबर की पेंशन के साथ पूरी उम्मीद है कि O R O P three की पेंशन भी जारी होगी और दो महीने का एरियर जुलाई और अगस्त का जल्द ही डिफेंस Pensioners, फैमिली Pensioners और डिसेबिलिटी Pensioners के खातों में क्रेडिट होगा। तो O R O P three का लाभ मिल चुका है और इस O R O P three के 18 महीने के बाद आठवें वेतन आयोग में एक बार फिर पेंशन बढ़ोतरी होने जा रही है और जो Fitment Factor 1.92 लिया जा रहा है उसके मुताबिक 18 महीने के बाद डिफेंस Pensioners की पेंशन में कितना इजाफा होगा उसकी टेबल आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे रैंक लिया गया है, क्वालिफाइंग सर्विस लिया गया है। O R O P three में 1 जुलाई 24 से आपकी पेंशन कितनी हो गई है वो ली गई है और आठवें वेतन आयोग में 1.92 जो Fitment Factor है उसके मुताबिक पेंशन कितनी हो जाएगी और O R O P three से आठवें वेतन आयोग में हर महीने पेंशन में कितनी बढ़ोतरी होगी। यहाँ पर केवल बेसिक पेंशन के आंकड़े लिए गए हैं। तो दोस्तों, एक सिपाही 17 साल में जिसकी pension O R O P three में बीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये है, तो आठवें वेतन आयोग में उनचालीस हज़ार दो सौ उनबे हो जाएगी। इस प्रकार अठारह हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये की भारी बढ़ोतरी देखने को यहाँ पे मिल रही है।
सिपाही 19 साल की बात करें तो O R O P three में बेसिक पेंशन इक्कीस चार सौ पच्चीस है तो आठवें वेतन आयोग में बेसिक पेंशन इकतालीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये हो जाएगी और इस प्रकार उन्नीस हज़ार सात सौ ग्यारह रुपये बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी होगी। नायक सत्रह साल में जहां इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपये O R O P three में ले रहे हैं तो आठवें वेतन आयोग में इकतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये होगा और बेसिक पेंशन में उन्नीस हज़ार सात सौ उनसत्तर रुपये की बढ़ोतरी दिखेगी। नायक बाईस साल में तेईस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रुपये और आठवें वेतन आयोग में पैंतालीस हज़ार दो सौ बावन रुपये, इस प्रकार इक्कीस हज़ार छः सौ तिरासी रुपये की बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में दिख रही है। हवलदार 19 साल में देखें तो तेईस हज़ार चार सौ बत्तीस पेंशन ले रहे हैं, ये चवालीस नौ सौ उननब्बे हो जाएगी और इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन की बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में होगी। हवलदार 24 साल में O R O P three में बेसिक पेंशन चौबीस सात सौ तिरसठ है, आठवें वेतन आयोग में बेसिक पेंशन सैंतालीस पाँच सौ पैंतालीस हो जाएगी और जो बढ़ोतरी होगी वो बाईस हज़ार सात सौ बयासी रुपये की हर महीने बेसिक पेंशन में होगी। हवलदार 26 साल की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ बयासी रुपये अभी पेंशन है O R O P three में और one point nine two factor से ये उनपचास हज़ार एक सौ सत्रह रुपये होगी और जो बेसिक में इंक्रीज होगा वो होगा तेईस हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये हर महीने। इसी प्रकार बात करें दोस्तों ऑनरेरी नायब सूबेदार 24 साल में तो pension O R O P three से आठवें वेतन आयोग में पच्चीस हज़ार सात सौ अड़तीस से उनचास हज़ार चार सौ सत्रह रुपये हो जाएगी और हर महीने तेईस हज़ार छः सौ उन्यासी रुपये की बढ़ोतरी होगी। ऑनरेरी नायब सूबेदार की 26 साल में बात करें तो छब्बीस हज़ार सात सौ अड़तीस से इक्यावन हज़ार तीन सौ सैंतीस रुपये पेंशन हो जाएगी और चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे रुपये की आठवें वेतन आयोग में बढ़ोतरी होगी। नायब सूबेदार की बात करें 26 साल में तो छब्बीस हज़ार नौ सौ से इक्यावन हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये पेंशन हो जाएगी और आठवें वेतन आयोग में बेसिक पेंशन में चौबीस हज़ार सात सौ अड़तालीस रुपये की बढ़ोतरी होगी। आगे बात करें नायब सूबेदार अट्ठाईस साल में तो सत्ताईस हज़ार नौ सौ पचास O R O P three की पेंशन आठवें वेतन आयोग, आयोग में तिरपन हज़ार छः सौ चौंसठ हो जाएगी और पच्चीस हज़ार सात सौ चौदह रुपये की बढ़ोतरी होगी। सूबेदार छब्बीस साल में बात करें अट्ठाईस हज़ार आठ सौ से पचपन हज़ार दो सौ छियानवे हो जाएगी पेंशन और बेसिक पेंशन में आठवें वेतन आयोग में छब्बीस हज़ार चार सौ छियानवे रुपये की बढ़ोतरी होगी। सूबेदार अट्ठाईस साल की बात करें तीस हज़ार एक सौ पचहत्तर से सत्तावन हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये पेंशन होगी और सत्ताईस हज़ार सात सौ इकसठ रुपये की बेसिक में बढ़ोतरी होगी। सूबेदार की तीस साल में बात करें इकतीस पाँच सौ से साठ चार सौ अस्सी हो जाएगी पेंशन और अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये की बढ़ोतरी हर महीने होगी। सूबेदार मेजर अट्ठाईस साल में बात करें तैंतीस सात सौ पचास से चौंसठ आठ सौ रुपये पेंशन हो जाएगी और इकतीस हज़ार पचास रुपये की हर महीने आठवें वेतन आयोग में बेसिक में बढ़ोतरी होगी। सूबेदार मेजर तीस साल में बात करें चौंतीस चार सौ पच्चीस से छियासठ हज़ार छियानवे और इकतीस हज़ार छः सौ इकहत्तर की बढ़ोतरी दिख रही है। सूबेदार मेजर बत्तीस साल में बात करें चौंतीस पाँच सौ पिचहत्तर से छियासठ तीन सौ चौरासी और इकतीस हज़ार आठ सौ नौ रुपये की बढ़ोतरी दिख रही है। ऑनरेरी लेफ्टिनेंट के अट्ठाईस साल में बात करें चालीस हज़ार सात सौ पचास से पेंशन अठहत्तर हज़ार दो सौ चालीस रुपये हो जाएगी आठवें वेतन आयोग में। और इस प्रकार बेसिक में सैंतीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये हर महीने की बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में होगी। ऑनरेरी लेफ्टिनेंट तीस साल में बात करें तो सैंतीस हज़ार नौ सौ चार रुपये की बढ़ोतरी होगी। ऑनरेरी लेफ्टिनेंट बत्तीस साल में बात करें तो उनचालीस हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये की बढ़ोतरी होगी। फाइनली बात करेंगे ऑनरेरी कैप्टन की तीस साल में तो बयालीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार छः सौ रुपये यानी सबसे ज़्यादा पेंशन जो बढ़ोतरी उनचालीस हज़ार सौ रुपये की ऑनरेरी कैप्टन के लिए होगी। और बत्तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस में O R O P three में ऑनरेरी कैप्टन की बेसिक पेंशन बयालीस छः सौ पच्चीस है, जो कि 1.92 Fitment Factor के साथ आठवें वेतन आयोग में इक्यासी हज़ार आठ सौ चालीस रुपये हो जाएगी। और इस प्रकार उनचालीस हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये की बेसिक पेंशन में हर महीने ऑनरेरी कैप्टन की बढ़ोतरी होगी। इस प्रकार दोस्तों आपने देखा कि 1.92 Fitment Factor लगता है तो सिपाही से लेके ऑनरेरी कैप्टन तक O R O P three से आठवें वेतन आयोग में जाते ही हर महीने पेंशन में कितनी बढ़ोतरी होगी। और जो आठवें वेतन आयोग की आपकी पेंशन होगी 1.92 Fitment Factor के साथ, उसके ऊपर 0% से डीआर भी लगना शुरू हो जाएगा। जैसे जैसे छः छः महीने में डीआर बढ़ता जाएगा ये पेंशन भी बढ़ती जाएगी। मौजूदा O R O P three में आपको जो पेंशन मिल रही है उसके ऊपर 50% डीआर मिल रहा है, जो जुलाई 24 से 53% होने जा रहा है। इस पेंशन के ऊपर 53% डीआर लगाएंगे तो यहाँ पे जो आपकी बढ़ोतरी है वो डीआर के साथ जब कैलकुलेशन होगी तो कम हो जाएगी। यहाँ पे हमने केवल बेसिक पेंशन के ऊपर बढ़ोतरी की गणना की है, जो कि आंकड़े आपके सामने हैं। तो दोस्तों आठवें वेतन आयोग की चर्चाएं शुरू हो चुकी है। जल्द ही इसके ऊपर गठन होगा, समिति बनेगी, वो रिपोर्ट सौंपेगी, वित्त मंत्रालय उसको पास करेगा और केंद्रीय कर्मचारियों और Pensioners को बड़ी सौगात मिलेगी। डिफेंस Pensioners को पिछले 10 साल में तीन-तीन बढ़ोतरियां देखने को मिल रही है। बाकी के Pensioners जो है उनकी पेंशन केवल 10 साल में एक बार बढ़ेगी, जबकि डिफेंस Pensioners को 1 जनवरी 2016 से सातवें वेतन आयोग का लाभ मिला, 1 जुलाई 19 से O R O P two का लाभ मिला, 1 जुलाई 24 से O R O P three का लाभ मिला और 1 जनवरी 2026 से आठवें वेतन आयोग की पेंशन बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा। यानी तीन बढ़ोतरियां हो चुकी है और 1 जनवरी 26 से जो चौथी बढ़ोतरी है पेंशन में वो डिफेंस Pensioners को देखने को मिलेगी।
तो दोस्तों, आशाओं और उम्मीदों के ऊपर दुनिया कायम है। हमें अपनी आशाएं और उम्मीदें हमेशा जगा के रखनी है और सही समय पे मांग भी उठानी है ताकि सही समय पे वेतन आयोग का गठन हो और केंद्रीय कर्मचारियों और Pensioners को इसका लाभ मिले। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको जानकारी, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे जुड़ी हुई और जानकारियों के साथ किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।